नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मनिशा सिंग और आप देख रहे हैं इनफी कंदा लोगसभर चुनाव में अब कुछ ही दिन रह गए हैं ऐसे में सभी पार्टी प्रचार में लगी हुई हैं जहां अमिश शा ने आज मुरादाबाद का दोरा किया तो वहीं यूपी के सीम योगी आदिपिनाथ आज यूपी के के केराना और सारणपुर में चुनावी रैली कर रहे हैं अमिश शा ने लोगों से वोट की अपील की साथी साथ विपक्ष पर भी जम कर निशाना साथा हमारे गुजरात में कहते हैं पूत के लक्षन पालने में से पहला चुनाव कहां है बई बताओ तो जरा पहला चुनाव कहां है अब ये पस्चिम वाले जैसा करेंगे ऐसा पूरा उत्तर प्रदेश करेंगा ठीक है ना तो पस्चिम वालोंने बरोबर आगे बढ़ना है क्या जरा जोर चे बोलो बढ़ना है क्या मित्रो आने वाले दिनों में एक एक घर से एक एक युवा एक एक माता बेहन भाई किसान दलीत मजदूर पिछडा सभी निकल कर कमल के निसान पर बटन दबाने का ये चुनाव है भाई और बेनो एक चुनाव में आप ठाकुर सर्वेश सिंग को वाट दोगे परमेश्वर लाल सेनी को जो वाट दोगे कमल के निसान पर जो बटन दबाओगे वो वाट सीधा नरेंद्रम मोदी को मिलने वाला है वही इस जोरे से पहले कॉंग्रेस के उमीदवाल इमरान मसूद के मंदर जाने के को लेकर बड़ा विवाद हो गया आपको बता दें कि इमरान मसूद सिध्धिपेत्रपूर बाला सुंदरी देवी के मंदर कए मसूद की इस मंदर यात्रा पर बजरंग दल ने एतरा जताया है बजरंग दल ने मंदर परिसर में गैर हिंदूों के प्रवेश पर प्रतिवंद के पोस्टर चस्पा कर दिये है सारणपूर से सपा कॉंग्रेस गटबंधन के प्रत्याशी इमरान मसूद द्वारा देवबंद सिध्धिपीत मा अत्रपूर बाला सुंदरी देवी मंदर में दर्शन करने के मामले ने तूल पकड़ लिया है और बजरंग दल ने इसे हिंदू समाज का अफमान बताते हुए मंदर परिसर में गैर हिंदू लोगों के प्रवेश पर प्रतिबंद लगा दिया है बकाईदा बजरंग दल द्वारा मंदर परिसर के आसपास पर चेचस्पा करते हुए गैर हिंदू लोगों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है जिसके चलते पूरे मामले ने बड़े विवाद का रूप ले लिया है हाला कि इस मामले में मंदर कमेटी की ओर से अभी तक कोई बयान नहीं आया है एबी पी गंगा खबर आपकी जवाद की